Hello everyone, welcome back to my YouTube channel blog with beauty. मैं हूं नेहा और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं तहरी की रेसिपी। इसे बहुत लोग vegpulao भी कहते हैं, बट हमारे घर साइड इसे तहरी कहा जाता है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी आज की। सो, इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है बहुत सारी वेजीज़, और अगर आपके पास इतनी सारी वेजिटेबल्स ना हो तो आप कम वेजिटेबल्स में ही बना सकते हैं, बट इसमें भी कुछ मिसिंग है, जैसे कि गाजर मैंने नहीं लिया है। सो, इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है मटर, शिमला मिर्च, ये बीन्स है और ये आलू, ये गोभी, और इसके साथ न्यूट्रेला का सोयाबीन मैंने ले लिया है। और हमें चाहिए इसके लिए एक मीडियम साइज का टमाटर, और उसके साथ साथ हमें चाहिए प्याज और मिर्ची। और इसके साथ ये प्याज मुझे चाहिए ऊपर से गार्निशिंग करने के लिए। सो ये सब हम लोग साइड रख लेते हैं और अब हम लोग पैन में सारी वेजिटेबल्स को फ्राई कर लेंगे। आप सारे वेजिटेबल्स को रिफाइंड ऑयल या फिर सरसों के तेल या घी के साथ भी आप इसे हल्का सा सौटे कर सकती हैं। तो मैंने यहाँ यूज़ किया है वेजिटेबल ऑयल, और अब मैं सारी वेजिटेबल्स को इसमें हल्का सा डाल दूँगी, जिससे कि इसका गोल्डन कलर भी हो जाए और ये फ्राई हो जाए और अच्छी इसमें से बहुत अच्छी स्मेल भी आने लगती है, सब्जियाँ अच्छे तरीके से भुन जाती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सारी सब्जियाँ डाल दी है एक साथ ही, आप चाहे तो अलग-अलग भी कर सकते हैं, बट कोई नहीं, एक साथ भी आप सारी वेजिटेबल्स को फ्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है कुछ थोड़ा सा अदरक और लहसुन, ज़्यादा नहीं लिया बट थोड़ा सा अदरक लहसुन, और इसी बर्तन में हमें बनाना है। तो मैंने इसमें डाल दिया रिफाइंड ऑयल और इसमें मैंने ऐड किया ये थोड़ी सी एक मीडियम साइज की अनियंस, जिसका कि हमें, उम, फ्राई करके गोल्डन ब्राउन इसे निकालना है गार्निशिंग करने के लिए। और ये देखिए हमारी वेजिटेबल्स कितनी अच्छे तरीके से फ्राई हो गई है और जिससे कि बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। और ऊपर से मैंने अब डाल दिया है इसमें मटर और शिमला मिर्च भी, कि ये भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए। और ये मैंने साइड में इसे रख दिया और मैं इधर रेडी कर रही हूँ गार्निशिंग करने के लिए अनियंस, जो कि मैंने डाला है एक पतीली में, और इसे गोल्डन ब्राउन करके निकाल लेना है बाहर। और इसके बाद अब हमें चाहिए ये सारे खड़े गरम मसाले, जिसमें कि लौंग है, इलायची है, जीरा है, दालचीनी, जो भी बेसिक खड़े गरम मसाले होते हैं वो सारे डाल देने हैं। और जो मैंने प्याज और हरी मिर्ची कट करके रखी थी वो डाल देनी है, और साथ-साथ तेज़पत्ता भी इसमें डाल देना है। और मैं थोड़ा सा इसमें घी ऐड कर रही हूँ, जिससे कि बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है तहरी का। ये अच्छे से प्याज लाल हो गया है तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है, जिससे कि प्याज जलता नहीं है। इसके बाद आप मसाले ऐड करेंगे तो ये अच्छा टेस्ट भी देता है और मसाले जलने का भी डर नहीं रहता। तो ये मैंने अब डाल दिया अदरक लहसुन का पेस्ट, मैंने इसे हल्का सा क्रश करके डाल दिया है। और इसके साथ साथ मैंने डाल दिया इसमें टमाटर, एक टमाटर मैंने यूज़ किया है इसमें। और अब मैं इसमें डालूँगी सारे मसाले। तो इसके लिए मैंने ले लिया है रेड चिली पाउडर, ये कोरिएंडर पाउडर, ये टर्मरिक पाउडर और ये क्यूमिन सी, क्यूमिन पाउडर है। और मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे साइड में रख दे रही हूँ और मैं टमाटर और मसाले में थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ, जिससे कि मसाला जल्दी ही पक जाएगा, टमाटर जल्दी ही गल जाएगा। और ये मैंने जो मसाला पेस्ट तैयार किया है वो इसमें ऐड कर देना है और इसे अच्छे तरीके से भून लेना है, क्योंकि हमारी वेजिटेबल्स पहले ही भुन चुकी है तो मसाला अच्छे तरीके से भुन जाना चाहिए। और ये है थोड़ा सा मैंने इसमें यूज़ किया है दही। आपके पास अगर दही नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं, बट दही डालने से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने थोड़ा सा एक चम्मच दही इसमें ऐड किया है। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छी तरीके से भुन गया है। मसाले का कलर और स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है। और मैंने थोड़ा सा इसमें ऐड किया है शाही बिरयानी मसाला। आप कोई सा भी बिरयानी मसाला ऐड करिए, अगर बिरयानी मसाला नहीं भी है तो आप इसमें सिर्फ गरम मसाला पाउडर भी लास्ट में ऐड कर सकते हैं। और ये मैंने सारे वेजिटेबल्स इसमें डाल दी और थोड़ी देर के लिए हमें इसमें मसालों के साथ अच्छे तरीके से भून लेना है। सारी वेजिटेबल्स मसालों के साथ अच्छे तरीके से घुल जाएगी तो वेजिटेबल्स में मसालों का स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। और ये मैंने लिया है बासमती राइस, जो कि मेज़रमेंट से मैंने एक गिलास लिया है। और इसके साथ साथ हमें मेज़रमेंट का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखना होता है। जैसे कि मैंने एक गिलास चावल लिया है तो हमें दो गिलास पानी चाहिए, ना ही कम ना ही ज़्यादा। तहरी है तो इसमें ऐसा नहीं हो कि आप ज़्यादा पानी डाल दें, जिससे कि तहरी गीली भी हो सकती है, वरना ये तहरी कम खिचड़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो इसीलिए मेज़रमेंट का ख्याल रखना होता है। तो मैंने एक गिलास चावल लिया था तो मैं यहाँ पर दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। और आपको फ्लेम रखना है हाई और इसे कवर करके एक उबाल आने तक पकने देना है। और बाद में इसे मीडियम फ्लेम पे करके इसे चला वला के पका लेना है अच्छे तरीके से, जब तक कि पानी सूख ना जाए। सो ये रेडी हो चुका है हमारा टेस्टी सा और यमी सा तहरी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपनी एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।